शिवजी और विश्णुजी में क्या अंतर है? मित्रों शिवजी महा विश्णुजी के पूर्णा वतार है, शिवजी सारे ब्रह्मानों के बिनाशक है और विश्णुजी सारे सुर्ष्टे के पालक है, महा विश्णुजी की ही दो सुरूप है शिवजी और विश्णुजी पर शिवजी और विष्णु जी में क्या अंतर है ये बहुत कमे लोग जानते हैं आज इसी टॉपिक पर बात करेंगी पर विष्णु जी विष्णु लोग में अपने भक्तों के साथ रहते हैं शिवजी की पास जो लोग रहते हैं उनको शिवगण कहते हैं और जो लोग विष्णु जी के साथ रहते हैं उनको विष्णु पाशत कहते हैं शिवजी के अलास परवत पे सिर्प एक पत्थर पर ब विष्णु जी विष्णु लोग में बड़े से महल में रहते हैं और अपने ही लोग में विष्णु जी का सबसे प्रिय अवाहन नंदी है जो उनीक के अवतार है विष्णु जी का नेचर शांत रस वाला है वे दुसरों की ज्यादा केर नहीं करते है बैसिकलि उनको शांत वातारन में रहना पसंद है शिवजी को क्रोड पसंद नहीं है प्रविश्णुजी का नेचर खेल कुद वाला है वे दुसरों की बहुत केर करते हैं और उनको क्रोड में रहना पसंद है शिवजी गंबिर सभावाले भगवान है प्रविश्णुजी सदा हसमुक रहते हैं औ और मजा मस्ती करना उनका सुभाव है शिवजी जयातर अपने आप में रहते हैं इसलिए उनको प्रेमी भगवान नहीं कहा जाता पर विश्णुजी सदा दुसरों की कल्यान में ही लगे रहते हैं इसलिए उनको प्रेमी भगवान कहा जाता है शिवजी बहुत जल्दी इच् मावली का यर्थ है मात्रो रुदई भगवान शिवजी की कोई भी निशवार्द भхति नहीं करता पर विश्णुझी में ऐसा आकर्षन है कि कोई भी आराम से निशवार्द भखति कर सकता है जो लोग शिवजी की निशवार्द भखति करते हैं उनको सदाशू वैखुंट प्राप्त होता है शिव जी का सबसे प्रिया मंत्र शिव नाम है और विश्णु जी का सबसे प्रिया मंत्र नारायन नाम है अगर कोई बड़े मंत्रों को चपना चाता है तो शिव भक्त ओम नमश्वय मंत्र का जाप करें और विश्णु भक्त लक्षमी नारायन मंत्र का जा पर शिवीजी आलमुस्ट कभी भी आवतार नहीं लेते शिवीजी के जो ग्यारह रुद्र आवतार हैं उनमें सिर्फ हनुमान जी ही जीओंपर पर्कृपा करते हैं बाकि सभी आवतार सदाश्यु लोक में ही रहते हैं जब शिवीजी रक्षेंस से तो बहुत जल्दी पर बेढ़ते हैं पर विश्णुजी हमेशा शेशनाग पर ही बेढ़े रहते हैं ऐसे मित्रों शिवजी और विश्णुजी महाविश्णुजी के ही पूर्ण आवतार होने पर भी इनमें बहुत अंतर देखे जा सकते हैं भगवान की गुण अपने आप में ही कितने अलग- पसंद है वे उनकी इमानदारी से भक्ति करें और जिनको विश्णुजी पसंद है वे उनकी इमानदारी से भक्ति करें अगर आपको डौट हो तो मुझे पोस्ट टैब में कमेंट आउश करें अगर आपको भक्ति में कुछ दिक्कते आ रहे हैं तो बेज जग कहें अगर वीडियो अच्छा लगी हो, तो शेर वशे कर दें, तो आज के लिए बस इतना है। अगर आपको यह इच्छा लगाओ, तो आप कहिया कर सकते हैं, आप इसे लाइक कीजिए, आप इसे शेर कीजिए, अपने दोस्तों के साथ, अपने परिवार अवलान के साथ, अपने इस तरह में साथ जरूर शेर कीजे और थर्ड़ बात कहा है कि आप सब्सक्राइब जरूर कीजे क्योंकि आपको ऐसे ही बहतेलने क्रेंटेंट हमेशा इस चैनल से मेशा मिलते रहेंगी इस जरूर आपके कीजे जरूर सब्सक्राइब कीजे तो stay bliss, stay awesome आपको साथ में